तीन इलायची के प्रयोग से मिलेगा प्रेम सुख। नमस्कार मित्रों, स्वागत है SiddhTotke चैनल पर आप सबका एक बार फिर से। प्रयोग जिस प्रकार से बताया जाएगा विधि वही रखिएगा, विधि में कोई परिवर्तन नहीं करना है। इसी विधि से करेंगे तो आपको दिव्य लाभ मिलेगा, इसी विधि से करेंगे तो आपको पूरा लाभ मिलेगा। आपका प्रेम जीवन बहुत सुखमय होगा। अपने प्रेम जीवन के साथ साथ धन का भी अस्थायी तो आपके जीवन में आएगा। क्या करना है प्रयोग, आइए समझते हैं। उससे पहले अगर आप नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करेंगे, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें जिससे आने वाले वीडियोज़ की जानकारी आपको मिलती रहे। और ऐसे ही सरल, सफल और सटीक जानकारी वाले वीडियो आप देख करके अपने जीवन की समस्याओं को शांत कर सकते हैं। आइए बात करते हैं उपाय की। तो तीन आपको लेनी है हरी इलायची, जो यूज करते हैं यूजुअली भोजन में भी आती है, माउथ फ्रेशनर के रूप में भी इस्तेमाल की जाती है, मसाले के रूप में भी इस्तेमाल की जाती है। इसी को आपको लेना है, हरी इलायची तीन लेनी है और एक लेना है पान का पत्ता। ध्यान रखें पान का पत्ता कटा फटा ना हो, टूटा जगह जगह से ना हो या उस पर दाग धब्बे ना हो, ऐसा एक हरा पान का पत्ता लेना है। तो क्या करेंगे, सामने गणेश जी की मूर्ति के सामने एक कपड़े पर पान के पत्ते को रखिए, इसके ऊपर तीनों इलायची रखिए। अब एक दिया जलाइए, घी का दिया जलाइए और ओम गंग गणपतये नमः इस मंत्र का जप करना है। ओम गंग गणपतये नमः इस मंत्र का जप आपको करना है। भगवान गणपति का ये मंत्र है, बहुत ही प्रभावशाली और पूरी दुनिया इसका बखान करती है, इसलिए कुछ अलग से बताने की आवश्यकता भी नहीं है। और जहाँ रही बात भगवान गणेश की, तो उनकी शक्ति पर आपको संदेह तो होगा ही नहीं। तो इसलिए आप उनके शरण में रह करके इस प्रयोग को करेंगे तो प्रेम जीवन आपका जरूर सुखी होगा। क्या करेंगे, दिया जलाया आपने, दिया जला के सामने रखिए, ओम गंग गणपतये नमः इस मंत्र का जप करना है। कितनी बार करेंगे, ज़्यादा नहीं, केवल 27 बार करें। 27 बार करने के बाद 7 बार अपने पार्टनर का नाम लेकर उस पान के पत्ते पर जो इलायची आपने रखी है, इस पूरी सामग्री को आपको फूंकना है। नाम लिया और फूंकना है, ठीक है, ये इतना काम कर देना है। इसके बाद इसका क्या करें, अब इस पान के पत्ते और इलायची को अगर कोई घर में खाने वाला है तो आप इलायची खाने के लिए दे सकते हैं, आप स्वयं भी इलायची खा सकते हैं, अपने पार्टनर को भी इलायची खिला सकते हैं। पान का पत्ता भी इस्तेमाल इस प्रकार से कर सकते हैं। घर में कोई खाता है तो आप पान का पत्ता उसे दे दीजिए, नहीं तो किसी भी पेड़ पौधे के नीचे इसे ले जा कर के रख दीजिएगा। पेड़ पौधा ध्यान रखिएगा दूध वाला ना हो और पेड़ पौधा कांटे वाला ना हो, सिर्फ इतना ध्यान रखें, बाकी सब भगवान पर छोड़ें। भगवान गणपति आपके प्रेम जीवन में सुख और धन में स्थायित्व जरूर देंगे। ऐसी वीडियोज़ के लिए सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहिए।